अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो आप सब? अल्हम्दुलिल्लाह मैं एकदम ठीक हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आप सब भी एकदम ठीक होंगे। तो इंसाफ बीबी फातिमा ने डाली वीडियो दी है डीडी दल्ले को चैलेंज के अस्सी हज़ार रुपये का प्रूफ लेकर आओ। कौन से अस्सी हज़ार? वही अस्सी हज़ार जो कि इसकी जो दूसरी हाफ वाइफ है ना डीडी दल्ले की साली आधी घर वाली, उसने जो बोली है कि अस्सी हज़ार रुपये फूड पांडे वाले को देकर आया है ताकि ये खाना ना बनाए और वहाँ से इनको खाना आता है और ये लोग खाना खा रहे हैं, उस चीज़ का इसने चैलेंज करते हुए इस तरह का थंबनेल टाइटल लगाई। तो करेंगे इस वीडियो के ऊपर बात। सबसे पहले तो इसने वीडियो की शुरुआत में जो एक बेहुदा सा डायलॉग मारी है कि मेरी आंखें कितनी खूबसूरत है, आप सब मेरी आंखों की तारीफ़ करते हैं लेकिन कभी घमंड नहीं किया। तो घमंड कर लेती, अगर तेरी आंखें इतनी ही खूबसूरत थी तो डीडी दल्ला तुझे छोड़ के क्यों भाग गया? यार नकाब के अंदर से ही पता चलता है कि अंदर कोई आंटी है। तो इतना ड्रामा करने की तो फातिमा तुमको ज़रूरत नहीं है। और व्यूज़ चाहिए, इतने ड्रामे से व्यूज़ कम पड़ रहे हैं, एक काम करो फेस रिवील कर लो, जो कि तुम कुछ टाइम में करने वाली हो, है ना? हो गई ना डील तुम्हारी और डीडी की फेस रिवील वाली, ऑडियंस को बताओ ना आके। तो ये छिछोरापना तो तू कर मत कि मेरी आंखें इतनी खूबसूरत है, आप लोग बोलते हैं फिर भी कभी घमंड नहीं किया। तो खूबसूरत होती तो सही बात है ना, डीडी तुझे छोड़ के नहीं जाता, ठीक है। और आंखों से ही पता चलता है तेरी झुर्रियों का, जिसकी वजह से डीडी हमेशा बोलता था कि तू उससे पंद्रह साल बड़ी है। तो ये सारे डायलॉग मत मारा कर, छिचोरापना मत करो। बाकी मुझे फातिमा के दुख का नहीं समझ आता। बहन पूरा दिन तू घूमती है फिरती है खाती है पीती है, पूरे घर का काम भी कर लेती है। काम मीन्स मशीन में कपड़ा धोना और बच्चों को लेके जाना लेके आना, बस यही काम नज़र आ रहा है। बाकी खाना बनाना ये सब तो सच में नज़र नहीं आ रहा है। फिर ये बोलती है कि कौन से अस्सी हज़ार रुपये दे के गए हैं, मेरे नहीं समझ आता है, क्योंकि पहले ये खाना बनाती थी तो आधा कंटेंट तो इसका वही होता था, अब नहीं बनाती है वो तो दिख रहा है, फिर भी ये कह रही है कि नहीं इसने नहीं पैसा दे के गया। खैर इसके ऊपर भी करते बात। तो बस पूरा दिन ये मस्त पूरा दिन जी लेती है, घूमती है फिरती है और खाती है पीती है, सब कर लेती है, एंड में जाके बैठ जाती है रिएक्शन देने के लिए। तो आप लोगों को आ, पता ही है ना कि सेम हरकत डीडी दल्ला करता है, सेम करता है। पूरे दिन का पहले वीडियो डालता है, एंड में रिएक्शन डाल देता है और टाइटल थंबनेल लगा देता है कंट्रोवर्सी वाले। तो जो इंसाफ बीबी फातिमा है ना, इसने भी करके देख ली कि मैं कोई कंट्रोवर्सी ना करूं, मैं कोई बात ना करूं, मैं अपनी सीधी सादी सी ब्लॉगिंग करूं। लेकिन इसको भी पता चल गया है कि सीधी सादी सी ब्लॉगिंग में इसको कोई व्यूज़ नहीं आ रहे हैं। इसके लिए इसको डीडी ने बोल दिया कि भाई मेरी तरह कर, पूरा दिन का कंटेंट पहले डाल दे और फिर बाद में लास्ट में बैठ के रिएक्शन दे देना, बकवास कर देना और थंबनेल टाइटल लगा देना कंट्रोवर्सी वाले, तो व्यूज़ आ जाएंगे। और सच में उसी तरह से व्यूज़ आ रहे हैं। सिंपल सादी व्लॉगिंग से नहीं आ रहे हैं तो गिरना तो पड़ेगा। इतना दुखी अगर इंसान रहता है, टेंशन में रहता है ना, तो वो इस तरह से पूरे दिन व्लॉगिंग करने के बाद एंड में जाके बकवास करने के लिए नहीं बैठता, ठीक है। बल्कि टेंशन में इंसान रहता है, दुखी रहता है, तो उससे व्लॉगिंग होगी ही नहीं, पहली बात तो। तो फातिमा इंसाफ बीबी ड्रामे बंद करो। बाकी जो इसका गुरूर था, इसकी जो ताकत थी, इसका जो प्यार था, जो इसका आ, क्या बोलूँ यार, क्या क्या था, वो चला गया है ना। तो उसके दुख में सिर्फ और सिर्फ इसको खर्चा, पैसे, बस यही सारी चीज़ें याद आ रही है। ये नहीं याद आ रहा कि हम साथ में बैठते थे, हम बातें करते थे, हम दुख सुख बांटते थे एक दूसरे का, बच्चों के साथ में हम घूमते फिरते थे, हम शॉपिंग करते थे, आ, हम एक दूसरे के साथ में जो भी टाइम था वो स्पेंड करते थे। जबकि ये बोलती है कि वो मेरा गुरूर था, मैं उससे इतना प्यार करती थी, इतना करती थी कि मैंने उसको शादी की इजाज़त दे दी। लेकिन जब वो प्यार इसका दूर हुआ तो इसको सिर्फ और सिर्फ पैसे याद आते हैं कि Babar ने फंक्शन कर लिया, Babar ने राशन भरा दिया, Babar कहाँ से करेगा, Babar के पास में पैसे नहीं है, मैंने सोना बेची तो तुमको बुरा लग गया, तो ये तो वो। अरे भाई, तुम लोगों का तो साफ नज़र आ रहा है कि तुम लोगों को सिर्फ और सिर्फ पैसे चाहिए। ये सारा ड्रामा ही पैसे के लिए हो रहा है। आप लोग खुद सोचो, जिस तरह से इसने बोली है कि Babar ने फंक्शन कर लिया, Babar ने गाड़ी के पीछे पैसा लगा दिया, ये कर दिया, वो कर दिया, कहाँ तो इनके रोने ही नहीं ख़त्म होते हैं कि पैसा नहीं है, पैसा नहीं है। और फिर इस तरह के खर्चे करना, जैसे कि फंक्शन करना, गाड़ी लेना, ये करना, वो करना, जब इंसान के पास पैसा नहीं हो ना तो इंसान ये सारे फिजूल के खर्चे नहीं करता। इतना अर्जेंट नहीं था गाड़ी लेना, गाड़ी के पीछे पैसे लगाना, या ये पता नहीं फिर क्या इन लोगों ने फंक्शन किए हैं, वो सारे फंक्शन करना, ये सब मुझे नहीं लगता। जब इंसान के पास में थोड़ी सी सेविंग होती है ना, उसके बाद ही वो एक्स्ट्रा पैसे से ये सारा कुछ करता है, ना कि जेब खाली करके करता है। तो यहाँ पे आके बार बार ये सारा कुछ जो बता के जताना कि हमारे पास पैसे नहीं है, साफ तुम्हारा मोटिव नज़र आ रहा है कि तुमको फंड चाहिए और तुमको अपना चैनल ग्रो करना है, पिटारा की कॉपी कर रही हो ताकि तुम्हारा भी घर, गाड़ी, बंगला ये सब बन जाए। तो बेवकूफ़ किसी और को बनाओ यहाँ पे आके। यहाँ पे बीवी बैठ के रिएक्शन देती है, फिर हस्बैंड बैठ के रिएक्शन देता है, फिर साली बैठ के रिएक्शन देती है, सब एक दूसरे को रिएक्शन दिए जा रहे। मेरा लास्ट वीडियो, मेरा लास्ट वीडियो, मेरा लास्ट वीडियो। अरे भाई, हमें नज़र नहीं आ रहा क्या? अगर इतनी तुम लोगों को एक दूसरे से प्रॉब्लम है तो फ़ोन नंबर नहीं है, फ़ोन पे बात कर लो एक दूसरे से, एक दूसरे की प्रॉब्लम शेयर कर लो। जब तुमने वीडियो बना के डाली है।
और जब तुमने बताया है कि उसने पैसे नहीं दे के गया तो उसने फिर पैसे भेजा और पैसे पहुँचे नहीं पहुँचे वो चीज़ उसने फ़ोन पे ही पूछा ना, पैसे वहाँ से भेजा तो उसने फ़ोन पे बताया ना कि मैंने इतने इतने पैसे भेज दिया हूँ, तो वो भी वीडियो बना के डाल देते। हर एक चीज़ के लिए वीडियो बनाओ भाई कि पैसे भेज दिया हूँ तो वहाँ से कलेक्ट कर लेना, दो मिनट की वीडियो डाल दो, है ना। हर चीज़ में तो तुम लोग वीडियो नहीं डाल रहे हो ना, जो तुम लोगों की पर्सनल बातें हैं उसके लिए तो तुम लोग फ़ोन लगा रहे हो एक दूसरे को, तो फिर ये बकवास करने के लिए वाईटी पे क्यों आ जाते हो ताकि तुम लोगों को व्यूज़ आए, डॉलर मिले? किसको बेवकूफ़ बना रहे हो? क्या हमें समझ नहीं आ रही कि तुम लोग कंटेंट बना के बैठे हुए हो, एक दूसरे के कपड़े फाड़ रहे हो? क्योंकि तुम्हारी फैमिली का सबसे टैलेंट, सबसे बड़ा टैलेंट ही यही है कि एक दूसरे के कपड़े फाड़ो और फिर डॉलर कमाओ। गिरी हुई फैमिली। फातिमा इंसाफ बीबी, जो तुमने कहा है कि तुम अपनी साली को रोक लेते, मेरी बहन ने एक वीडियो बनाई तो तुमने बोला कि इसको चुप करवा दो, ये हम दोनों मियाँ बीबी का मामला है, तो तुमने अपनी बहन को चुप करवा दी है ना। फिर तुम बोल रही हो कि वो जो कर रही है छमिया की बहन, तुम उसको क्यों नहीं चुप करवाते? तुम पहले वीडियो अप्रूव करते हो, उसके बाद में वीडियो उनकी पब्लिक होती है। जाहिर सी बात है सारा कुछ करने वाला डीडी दल्ला ही है, दगड़ दल्ला, तो यही करता है इसका चैनल और उसकी बहन का चैनल छमिया की, सारा कुछ यही हैंडल करता है। ये बात तो सही है। अ, तो ये सारा कुछ तुमने कहा और फिर तुमने ये भी कहा कि मैंने तो कुछ नहीं किया था, मैंने तो खाली इनके वीडियो में से चीज़ें उठा के बताई थी, मैंने किसी के ऊपर कोई बात नहीं की थी। तो देखो इसको व्यूज़ आ नहीं रहे थे, इसने जानबूझ के वो दिन वीडियो बनाई है ना, इतने वीडियो बनाई। फिर छमिया की बहन को तो भाई बहाना चाहिए वो दोनों बहनों को कि किसी तरह से हम कंट्रोवर्सी करें और हमें व्यूज़ आए, और इनकी कंट्रोवर्सी चल भी रही है ना, व्यूज़ आ रहे हैं इनको। तो इसने जानबूझ के पहले इसने वीडियो बनाई फातिमा ने, उसके बाद में फिर उसने वीडियो बनाई और फिर ये आके कह रही है कि उसने वीडियो क्यों बनाई। अब जाहिर सी बात है डीडी दल्ले को कुत्ते की तरह उसकी धुलाई हो रही है तो वो वीडियो क्यों बनाएगा? हाँ, जो जो उसने बोली है छमिया की बहन ने, वो नज़र नहीं आ रहा कि डीडी दल्ले ने बोलने लगाया हुआ है, डीडी दल्ले ने बोला है, इसको स्क्रिप्ट दिया है। और यही सारी चीज़ें तो तुम लोगों के ऊपर भी पहले लागू होती थी ना। अब तुम्हें नज़र आ रहा है कि वो कैसे बोलने लगा रहा है, क्या बोलने लगा रहा है और चुप नहीं करवा रहा है। इसी तरह से तेरा हस्बैंड बैठ के दूसरों के ऊपर बोलता था पिटारा के बोलने पे, तब तूने नहीं रोकी, तब तूने तो उसको बड़ा बढ़ावा दी, क्योंकि डॉलर आ रहे थे, मज़ा आ रहा था, घूम रहे फिर रहे, अय्याशियाँ कर रहे, रोज के पिज्ज़े खा रहे है ना। तब तुम लोगों को कोई प्रॉब्लम नहीं थी, खास करके तुमको तुमको कोई प्रॉब्लम नहीं थी। अपने हस्बैंड के मुंह पे हाथ घुमा घुमा के बोलती थी मेरा हस्बैंड तो बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा है। तो इसीलिए बोलते हैं ना कि अगर कुत्ता पागल हो जाए ना तो दूसरों को काटते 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 ना एक दिन वो मालिक को भी जरूर काटता है। तो उसी तरह से ना तेरा हस्बैंड दूसरों के ऊपर भौंकते भौंकते ना तेरे ऊपर भी जरूर भौंकेगा, और ये बात मैंने बोली थी। तो अब किस बात का रोना धोना भाई, इंजॉय करो, व्यूज आ रहे हैं ना, डॉलर बन रहे हैं तो इंजॉय करो।
कि पिटारा इसको बोलते हैं दूसरी शादी, इसको बोलते हैं सौतन। तेरे हस्बैंड की कौन सी दूसरी शादी हुई है भाई? तेरी सौतन के मुंह में जबान क्यों नहीं है? हाँ, तू आके उसके ऊपर इल्ज़ाम लगा के चले जाती है, इसके ऊपर इतनी बातें करके चले जाती है, इसको गंदा करके चले जाती है। वो बंदी एक बार भी मुंह खोल के ना सच बोलती है ना तेरे खिलाफ बोलती है। बस जब भी कैमरे के सामने आएंगी तो हंसते हुए ही आती है, फिर भी तू उसको इतना गंदा करती है। तो ये कैसी सौतन है भाई तेरी? या तेरी सौतन नहीं है वो, या तो फिर तू इतनी डायन औरत है, इतनी बड़ी तू खबीस औरत है कि वो डरती है तेरे से कि तू उसका डिवोर्स करवा देंगी या तू उसको टपका देंगी, है ना। वरना सौतन है ना ऐसी रहती है, देख ले। सौतन तो इसकी ये एक ही है, छमिया है, लेकिन बनी हुई उसकी बहन भी है। छमिया तो करती ही करती है, उसकी बहन भी सौतन बनी हुई है। एक लफ्ज़ किसी का उन लोग बर्दाश्त नहीं करते, खास करके ये फत्तों का एक लफ्ज़ बर्दाश्त नहीं करते। आ जाते हैं रिएक्शन देने के लिए, मुंह तोड़ जवाब देने के लिए, उल्टा सीधा बोलने के लिए। तो पिटारा ज़रूर बताना कि तेरी सौतन जब इतनी ही जुलूमगार है वो कौसर, तो वो बोलती क्यों नहीं है भाई? हाँ, आज तक के तो हमें उसका कोई आवाज़ नहीं सुनाई दी, कोई चीज़ नहीं आई, कोई वीडियो नहीं आई जिसके अंदर ये साबित हो कि वो अच्छी नहीं है, वो जुलूमगार है। इन लोग तो उल्टा तेरे को ही एक्सपोज कर रहे हैं कि तू जुलूमगार है, वो तेरी सौतन नहीं, तू उसकी सौतन है, घटिया औरत। बाकी इसको देखो कितना बुरा लग रहा है कि लोग ताना देते हैं डीडी दल्ले को कि ये हमारे घर खाता है, ये अम्मा के घर खाता है, तो थोड़ी सी शर्म करो, खुद के घर में पका के खाओ। और जो इसने बोली थी छमिया की बहन ने कि ग्लिसरीन डाल डाल के रोती है तो तुम्हारा हस्बैंड मर नहीं गया है जो तुम्हें इतना रोना आता है उसके ऊपर से। ये बोल रही है कि तुम लोग आदमियों को नौकर बना के रखते हैं, हम सर का ताज बना के रखते हैं। तो बस कर दे बहन, ये सारे डायलॉग तो तू मार मत। तेरे सर का ताज तुझे किस तरह से सर पे जूती दे के गया है ना, वो हमने देख लिए, ठीक है। वो बोलते हैं ना कि जैसा मुंह वैसी चपेट देना चाहिए। तो तेरा हस्बैंड जब इतना गिरा हुआ था तो तुझे उस तरह से कंट्रोल करना चाहिए था। ताज बनाने से कौन सा तुझे इनाम मिल गया, या ऑडियंस को उल्लू बना रही है? हाँ, तूने ताज बना के रखी, फिर तूने उसको आइडिया दी कि इस छमिया को फंसा, इससे शादी कर, और फिर बाद में ये कंट्रोवर्सी कर, फिर अपन पैसे कमाएंगे, है ना। इसीलिए आज भी तुझे बड़ा बुरा लगता है उसको कोई ताना देता है तो तू उसको सजेस्ट कर रही है कि अपने घर में बना के खाओ, ये नहीं बोल रही है कि तू घर पे वापिस आ जा या तुझे वो सब दुख नहीं है। तुझे दुख इस चीज़ का है कि उसको खाने के ऊपर से ताने दे रहे। अरे खाने के तो तुम लोग बहुत बड़े भुक्कड़ हो, बस तुम लोगों को एक जगह से बुलाना चाहिए, कोई दावत दे दे या तुम लोगों को कोई बुला ले, तुम लोग तो नंगे पैर भाग पड़ते हो फ्री का खाने के लिए। तो जब तेरा दल्ला खा रहा है वहाँ पे फ्री का, तो तुझे क्यों इतनी मिर्ची लग रही है? पैसे बच रहे ना तुम लोग के।
अब ये तो दिख रहा है भाई, सामने से दिख रहा है कि वो उसके घर में ना पकता है ना उन लोग आ, कोई खर्चा कर रहे हैं। हाँ, घूम रहे फिर रहे हैं, बाहर खा रहे हैं, वो खर्चा हो रहा है, बाकी घर में पकाने खाने का कोई खर्चा नहीं, कुछ नहीं हो रहा है। और ताने तो फिर मिलेंगे, दूसरे के घर में अगर बैठ के खाओगे तो ताने नहीं मिलेंगे क्या? तो इसके ऊपर से तुमको क्यों मिर्ची लग रही भाई? तुम्हारे साथ में तो उसने बुरा किया ना। बाकी छमिया की बहन को जो तू ताना दे रही है कि तू इतनी अच्छी है तो ससुराल वाले मुंह क्यों नहीं लगाते, तो ये क्यों नहीं करते। अरे भाई पहले अपने गिरबान में झांक ले कि तू कितनी अच्छी है, ठीक है। तूने ससुर को बेटे को पहली फुर्सत में घर से निकाल देती है, जब भी दीदी से कुछ होगा तो तू बच्चे को और ससुर को घर से निकालती है। तेरे ससुर ने भी हालांकि ये चीज़ कबूल कर ही लिया है ना। ये बातें जब हम बताते थे तो तुम्हारे को बड़ा बुरा लगता था, मिर्ची लग जाती थी। अब तो तुम्हारे ही घर वालों के मुंह से निकलता है। वो बात भी अब यकीन आ गया होगा आप लोगों को कि इसने अपने ससुर को मारी तक के थी और इसके मारने के वजह से इनके घर में अच्छा खासा झगड़ा हुआ था। और फिर इसके यार अनवर को रोका था घर पे आने से कि अगर मेरा बाप नहीं रहेगा ना तो तेरा यार भी नहीं आएगा घर पे। तो तू कितनी अच्छी है भाई, तेरे ससुराल वाले कितने अच्छे हैं। हाँ, तेरी सास तो जाके डीडी की शादी करवा के आ गई, तो तेरे ससुराल वाले तुझे कितना मुंह लगाते हैं और तेरे साथ कितने सिंसेयर है, कितने अच्छे हैं, और वो दिखता है। याद है आप लोगों को एक बार नैना ने भी बताई थी कि ये अली के साथ में इतना गलत करती है कि देख के ना इतना रोना आता था कि देखो ये सौतेली माँ सौतेली होती है। तो तेरी वो सब कहानियाँ वो सब बातें हम भूले नहीं है, समझी। वो बोलते हैं ना जैसा करोगे वैसा भरोगे। आज जो तेरे साथ में हो रहा है ना ये तेरी करनी तेरे आगे आई है। और जो तूने इतने भाषण दिए, ताने दिए, इतना लेक्चर दिए कि मेरी आंसुओं का बदला लेंगा अल्लाह, तुम लोग रोगे तड़पोगे ये वो, तो तू भी तो सोचना कि तेरे आंसू क्यों निकल रहे हैं। तूने भी तो किसी का बदुआ ली थी ना, तूने भी तो किसी के बच्चों को रुलाई थी, तभी तो हुआ है ना तेरे साथ में भी। तो पहले अपने गिरेबान में झांको बीबी, बाद में दूसरों को बोलना, बेशरम कहीं की। कि इसको ये बात भी बड़ी बुरी लगी है कि डीडी ने छमिया के लिए बोला कि उसके आंसू निकल रहे हैं, आप लोगों को बद्दुआ लगेंगी या जो भी, मतलब उसको आंसुओं को लेके डीडी को बड़ा बुरा लगा। डीडी ने उसके लिए बात किया तो वो बात इसको बड़ी बुरी लगी कि जैसे कि इसने बोला है इसके लिए कि हर किसी के साथ में होता है, हर किसी के मर्द शादियां करते हैं, और ये बात सनिया ने भी बोली है, ये बात उसकी बहन ने भी बोली है, तो वही बात का ये जवाब दे रही है। तो हर किसी की औरतें भी रोती है, हर एक औरत भी रोती है, तुम्हें वहाँ ना आंसू नज़र आते हैं, यहाँ पे नहीं नज़र आते, बच्चे नहीं नज़र आते।
तो अब रोके क्या फ़ायदा, अब ये सारे ताने तुस्के दे के ये डायलॉग मार के क्या फ़ायदा इंसाफ बीबी। जब तुम्हें सच बताया जाता था तो तुम बोलती थी मेरा पति मेरा देवता है, मेरे देवता को कुछ ना कहो, है ना। जब उसकी वॉइसें आती थी, उसके प्रूफ आते थे, उसकी चैट आती थी, तो तुम दूसरों के ऊपर इल्ज़ाम लगाती थी कि उड़ती उड़ती खबर आई है। याद है तुमको वो सारे वीडियो? तो अब किस बात का रोना पीटना भाई, जो तुम्हारे साथ हो रहा है वो भी कोई बड़ी बात नहीं है, तुम्हारे ख़ानदान में तो चलता है, है ना। सभी के साथ हुआ है, आयशा के साथ हुआ, सलमा के साथ हुआ, और भी तुम्हारे ख़ानदान के चाची मामी पता नहीं कौन कौन है, उन सब के साथ में हुआ। एक तुम ही तो नहीं हो ना जो ऊपर से उतरी हो कि तुम्हारे साथ में बड़ा जुलूम हो गया। भाई तुम्हारे ख़ानदान में नॉर्मल है शादियां करना, बीवियों को छोड़ के जाना और फिर बाद में दूसरी वाली के साथ में रहना। वो तो पिटारा इतनी जुलूमगार है, मर जाऊंगी, मिट जाऊंगी, लुट जाऊंगी, गटर में गिर जाऊंगी, ताने और धमकियां दे दे के दे दे के उसने गोंचू को अपने पास में रखी हुई है। वरना तुम्हारे ख़ानदान में ये परंपरा है, नवी बीवी के पास में आदमी रहता है, पुरानी को छोड़ देता है। जैसे कि वो काशिफ की माँ वाले बाप को देख लो, ठीक है, और भी जितने हैं वो जैसे चाची को बताई थी उसको देख लो, और तुम्हारे चाचू को देख लो, तुम्हारे अब्बू को देख लो, हर कोई नवी अली के साथ में रह रहा है ना। जूनी के साथ में कोई रह रहा है तो सिर्फ और सिर्फ गोंचू रह रहा है। उसके बावजूद बेचारी बहुत दुखी है, वो बेचारी को सिंपैथी चाहिए रहती है। तो ये सारी बातें तुम्हारे ख़ानदान में नॉर्मल है, सिंपैथी मत लो इंसाफ बीबी। ये सारे ड्रामे है ना, तुम लोग अपना कॉल पे कर लिया करो, एक दूसरे के बाल पकड़ के लड़ो। और तुमने ये जो वीडियो में बोला है ना कि मैं किसी के बाप का नहीं खाती हूँ, तुम्हारे घर का मैंने जितना खाई थी उतना मैंने चुका दी हूँ, तो ये सारी बातें ऑडियंस को खुल के बताओ भाई कि तुम उसके घर पे खाने के लिए क्यों गई थी। जैसे कि उसकी बहन ने बोली थी कि रिश्ता करवाने तुम आई थी, घर तुमने देखने आई थी। अब इस बात को तुम अगर घुमा के कोई और तरफ लेके जाओगी तो अलग बात है, बाकी सच्चाई तो वही है ना कि शादी तुमने खुद ने करवाई है और ये बात तुमने कबूल भी किया है कि वो नशा कर रहा था, वो पागल हो गया था, तो मैं क्या करती, तो मैंने इजाज़त दे दी। तो इजाज़त दे दी है ना, तो अब मुंह बंद करके बैठे रहो। दुनिया को तमाशे दिखा के और यहाँ पे कंट्रोवर्सी करके व्यूज़ खाने की ज़रूरत नहीं है। और तुम लोग क्या सीख दे रहे हो भाई, क्या तुम लोग दुनिया को मैसेज पहुँचा रहे हो कि पहले ये दे देने का, इजाज़त देने का, और फिर बाद में इस तरह से कंट्रोवर्सी करके व्यूज़ कमाने का, डॉलर कमाने का और बंगले बनाने का, है ना। बहुत सही, बहुत अच्छा तुम लोग रिप्रेजेंट कर रहे हो अपने देश को भी और इस्लाम को भी। लख दी लानत है तुम लोगों के ऊपर। बाकी बार बार दीदी को बोल रही हो कि इसको चुप करा लो, इसको चुप करा लो, वरना मुझे भी इसकी ज़बान आती है तो।
डीडी तो भाई तुम्हारे इसमें है ही नहीं ना फेवर में, तो तुम उसको क्यों बोल रही हो? तुम्हें आती है ना वो जबान, तो तुम खुद चुप करा लो। जैसे तुमने उसका मनहूस सा मुंह खुलाया है वीडियो जानबूझ के बना के, वैसे ही चुप भी तुम करवा लो। डीडी जब तुम्हारे फेवर में ही नहीं है तो वो क्यों चुप करवाएगा भाई? उसने तो खुद ही दिया है ना स्क्रिप्ट के बैठो और फातिमा को मुंह तोड़ जवाब दो। और उस गधी ने लिखी भी क्या, डीडी बाई बाई की फर्स्ट वाइफ को जवाब। फर्स्ट वाइफ तो तू है ही नहीं, उस गधी को तो इतना भी नहीं पता कि तू खुद ही सेकंड है और उसकी बहन थर्ड। आए बड़े थर्ड क्लास लोग। तो भाई साफ नज़र आ रहा है सबके सब गेम चैनल और पैसे की है, तो बिल्कुल भी इनकी बातों में आने की ज़रूरत ही ज़रूरत ही नहीं है। और दूसरा, इसको सिंपैथी देने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि पिटारा ने जिस तरह से कंट्रोवर्सी लाने के बाद में वो नॉर्मल ब्लॉगिंग पे आ गई थी और उसकी ब्लॉगिंग चल भी गई थी, बीच बीच में वो भी अपनी औकात दिखाते रहती थी बार बार कौसर का नाम ले लेके। और अब जाके लोगों को अच्छे से पता चल गया है कि वो सब ड्रामा करती थी पैसे कमाने के लिए। और आज देख लो उसकी व्यूज़ का क्या हुआ है। इसके लिए वो सारी चीज़ें जो पिटारा ने दो साल तक के उल्लू बनाने के बाद में ऑडियंस के समझ में आई है ना, इसकी अभी ही आ गई है। जब ये कंट्रोवर्सी वाली बातें करती है तो ऑडियंस इसको देखने जाती है, नहीं करती है तो ऑडियंस इसको नहीं देखती है। तो इसके लिए ये जानबूझ के लोग कर रहे हैं, सब मिली भगत है, तो इनको व्यूज़ देने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, ये झूठे makkar लोग हैं। तो चले इस वीडियो को यहीं पे एंड करती हूँ। वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना। वीडियो पसंद आएंगी तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब भी कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़। अरे हाँ, अस्सी हज़ार वाली तो बात ही करना मैं भूल गई। अस्सी हज़ार वाला ना सिर्फ और सिर्फ जानबूझ के शोशा छोड़ा गया है ताकि है ना ये बात प्रूफ हो जाए कि इसको कोई पैसा, कोई अस्सी हज़ार ने बीस हज़ार नहीं भेजा है, ताकि फिर ऑडियंस इसको फंड दे। तो ये ड्रामा है अस्सी हज़ार का, तो इसके ऊपर बिल्कुल भी तवज्जो देने की ज़रूरत नहीं है। अल्लाह हाफिज़।